शीवार शीवाँ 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 जटाकवी गलज़ल प्रवाह पावितस्तले गलेव लंबलं ब mitigation य। neighborhood outcome निनाद वड़्डमर्वद जवकार चंडदांडव θαört नो तुन शीवाँ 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 नमस्कार आप सबका हमारे चैनल शीमा धूम रेमेडीस पर स्वागत है और हम आपको बताने जा रहे हैं कि हुली के दिन कौन सी राशी किस रंग से हुली खिले जिससे कि हमारे ग्रह दोश खत्म हो हमें फाइदा हो तो राशी नुसार हम बताने जा रहे हैं कि किस राशी को किस रंग से हुली खिलने चीए और उसके फाइदे क्या होता है देखिए हुली तो रंगों का तहवार है और हुली के रंग जीवन में अलग अलग तरह के रंग को दर्शाते है परते एक मनुष्य किसी न किसी रंग से लगाओ रखता ही रखता है और रंगों का अपना महत्व है हमारे चीवन में तो यदि आप अपने राशी नुसार होली खिलते हैं रंग से तो आपके भाग को उज्वर बनाता है सुक स्मृधी आती है तो भाग और सुक स्मृधी दोनों में विर्धी होती है तो सबसे पहले हम मेस राशी का बताएंगे कि उन्हें किस रंग से खिलना चीवने क्या फाइदा होगा देखें मेस राशी का जो स्वामी ग्रह है वो है मंगल मंगल उर्जा का प्रतीक माना जाता है तो ये उनके लिए सरोस्रिष्ट होगा, काफी शुब होगा और वैसे भी लाल रंग प्यार का प्रतीक माना जाता है हम आपको आप्शन भी बता जिता है कि और आपकी सरंग से खिल सकता है कि आपको लगया यार सिर्भी लाल रंग से खिले तो मेस राशी के लिए लाल रंग के अलावा गुलावी रंग भी सरोत्तम रहेगा अब है ब्रिषब रसी ब्रिषब रसी जो हैं इनके जो स्वामी करें हुआ है शुक्र ब्रिषब रसी के तो शुक्र भोग विलास का कारक मना जाता है तो बैंगनी रंग से आपको हुली खिलना चीए ये आपके लिए शुब रहेगा इस रंग से हुली ये दिया आप खिलते हैं तो आपके सौभाग मेवरी दी होगी दो कलर और भी हैं आप्शन आपके पास विश्वरासी वाले वह सफेद और क्रीम करद इसके बाद है मिथून राशी कि मिथून राशी को किस रंग से हुली खिलना चीए तो मिथून राशी के स्वामी ग्रह बुद्ध है मिथून राशी के स्वामी ग्रह बुद्ध है तो बुद्ध जुग्रहों के राजकुमार कहे जाते हैं तो इस राशी के लोग यदि हरे रंगे से हुली खेलते हैं तो ना केवल इनके मान समान में व्रिदी होती है बलकि समंदों में भी प्रगाड़ता आती है मिथून राशी के एक कलर और है जिसे आप हुली खेल सकते हैं और वो रंग है पीला अब एक करक राशी करक राशी के जो जातक है अब इनके जो स्वामिक रहे हैं वो है चंद्र चंद्रवा अब चंद्रवा मन का कारक होता है तो इस राशी वालों के लिए जो सबसे बेस्ट कलर होगा वो सफेद रंग सफेद रंग का प्रियोग करें आजकल बिलता है इस रंग से इनके जीवन में शांती और धन का अगमन होता है अब चलो सफेद रंग हो सकता हर जगह नहीं बिले तो एक कलारालर है आपके लिए और वो रंग है क्रीम आप क्रीम रंग से हुली केल सकते हैं करक राशी के बाद सिह राशी सिह राशी के जो कारक ग्रै है जो इनके स्वामी है वो है सुर तो सिह राशी के जातकों को जिस रंग से हुली खिलने चीए वो रंग है पीला और केसरिया रंग तो पीला और केसरिया रंग से आप खोली खेल सकते हैं ये आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा सुर राशी के स्वामी करद सुर हैं और सुर को ग्रहूं का राजा कहा जाता है इस राशी के लोग गुल्डन करद भी इस्तमाल कर सकते हैं इस से इनके जीवन में उच्छा का आग्मन होगा और हर आदमी चाहता है कि उच्छा का आग्मन हो अब अगला राशी अगला राशी है आपका कन्या राशी तो कन्या राशी को किस रंग से खिलना चीए हम आपको बिता जाते हैं कन्या राशी के लोग के लिए हरा रंग स्रिष्ट माना जाता है तो आप हरी रंग से के लिए ये आपके लिए सर्वस रिष्ट रहेगा क्योंकि आपके जो राशी है उसमें सबसे सुटेबल हरा रंगी होगा तो मैं इसी तरह सारी राशी की बताते जा रहा हूँ अब है तुला राशी तुला राशी जो है वो शुक्र की राशी है शुक्र जो एस्वरे का कारक माने जाते है तो इस राशी के लोग सफेद और हलके गुलाबी रंग का प्रियोग कर सकते हैं जो तुला राशी के जाते हैं तुला राशी के लोग एक रंग और इस्तमाल कर सकते हैं एक दो रंग इस्तमाल कर सकते हैं, वह सफेद रंग और पीला रंग, अब है विशक राशी, यह मंगल की दूसरी राशी है, तो इस राशी के लोग को मरून और लाल रंग का प्रियोप करना चीए, मरून और लाल रंग, आप गुलावी रंग से भी खेल सकते हैं, यह भी लाल सरफ्रेष्ट रहेगा, उसके बाद है धनूराशी, धनूराशी के जो चाहतक हैं, उनके लिए जो सरफ्रेष्ट रंग होगा, वो होगा लाल और पीला रंग, यह दोनों ही कलर उनके लिए सुटे बेल रहेगा, अब है मकर राशी, तो मकर राशी के लिए सरफ्रेष् नीला और हरा रंग ये इनके लिए शुब रहेगा मकर राशी के लिए मैं एक चीज़ आपको बता दूँ कि इनका जो स्वामी ग्रेह हैं मकर राशी के वो है शनी तो आप काले रंग का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब काला क्या हर्ची किसको लगाओ के तो अच्छा नहीं लग जो मकर राशी वाले इन लोग के जीवन में सही दिशा देने में मदद करता है ये इनका सबसे बड़ा मैनेफेट है उसके बाद है कुम्ब राशी कुम्ब राशी शनी के दूसरी राशी है तो ये लोग बैंगनी और गुलाबी रंग का प्रियोग कर सकते हैं कुम्ब राशी वाले नीला रंग शुब रहे गई रहेगा अब हम आते हैं आक्री राशी मीन राशी जो मुझे बताना है आप लोग को तो मीन राशी के स्वामी गरह हैं ये तो आपको पता ही है कौन है मीन राशी के स्वामी गरह और आपको जानना बीचिए कि मीन राशी के स्वा आधार रहना चीए मीन रास्य के सवामी ग्रह तो आप पीला रंग से आप खेल सकते इससे आपके घर में सुक्षांति आई गी और सुकस्मिधी बढई गी पीले के अलावा एक और और option आपके पास हो हो है लाल रंग आप खेल सकते हैं लाल रंग से तो धन्यवाद आप सब हमारी चनल पर स्वागत है आप हमारी चनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटे दीचिए धन्यवाद